Welcome to tubaki sir YouTube channel. बच्चों, हम बहुत बड़ी अपडेट के बारे में आपको बताया है। ALP के बारे में आपको हर एक एग्ज़ाम के बारे में कुछ पढ़ना चाहिए, क्या पढ़ना चाहिए, हर एक अपडेट आपके सामने, हर एक क्लासेस आपके सामने रखना चाहता हूँ। सब्सक्राइब करिए tubaki sir YouTube channel. बच्चों, आज का चैप्टर है परसेंटेज। देखो भाई, बहुत आसान है, बहुत सरल है और उसको समझना बहुत सरल है, मगर चंद लोगों को इस क्वेश्चन पर, इस टॉपिक पर क्वेश्चन आएगा। चंद लोग क्या सर क्या सर ये क्वेश्चन को समझ में नहीं आ रहा, कैसा लिखना है, इसका क्वेश्चन क्या है, समझना बहुत मुश्किल होता है। चंद लोग उसको क्वेश्चन पढ़ते ही छोड़ देते हैं। चंद लोग क्वेश्चन पढ़ते हैं, थोड़ा ट्राई करते हैं, उसका फार्मूला लगाते हैं, कुछ नहीं आता, समझ के छोड़ देते हैं। इसमें सबसे पहला हम क्या पढ़ना चाहिए, क्या क्या नहीं पढ़ना चाहिए, उसके बारे में मैं अभी आपके सामने कॉन्सेप्ट के साथ आपको बताते रहूँगा। पहले हम समझना चाहिए परसेंटेज, इसका परसेंटेज का कॉन्सेप्ट क्या है, ये क्या कैसा वर्क करता है, इसको हमें पहले समझना है और उसके बाद में इसके फार्मूला समझना है। उसके बाद हमें अप्लाइड क्वेश्चन के बारे में आपके सामने मैं रखूँगा। हर एक क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे। हम बहुत सारे किताबों का आपको ज्ञान देते रहते हैं, उसी के लिए हमको थोड़ा मेहनत लगती है। उस मेहनत के लिए तुम चाहे लाइक दो, एक सब्सक्राइब करिए, यही हमारा आशा है। आओ टॉपिक की तरफ बच्चों, यहीं पे परसेंटेज है ना, ये परसेंटेज कैसा करते हैं, परसेंटेज को पहले हम समझना है। परसेंटेज को फ्रैक्शन टू परसेंटेज कहते हैं। हम एक एग्जांपल लेंगे, मतलब परसेंटेज में P and Q के एग्जांपल लेंगे। P का तो 3 लेंगे, Q का तो 5 लेंगे, इंटू 100 करेंगे। 5 1 ज़ा होता है, ये 5 20 ज़ा होते हैं, 3 20 ज़ा कितना 60 होता है, ये क्या होता है 60% होता है। ये पहला क्वेश्चन का यही होता है। फ्रैक्शन का तो फ्रैक्शन टू परसेंटेज में कन्वर्ट करना यही होता है, ठीक है, 3 डिवाइडेड बाई 5। और एक हम एग्जांपल लेंगे, बहुत सारे एग्जांपल्स आते हैं और आपके हर एक को इसको आगे बताते जाऊंगा। एक एग्जांपल एक है 3 डिवाइडेड 5 है ना, इसको हमें 100 से मल्टीप्लाई करें तो 60% आता है। इन 60% को हम समझना चाहिए। ओके, ये है ना क्या होता है, फ्रैक्शन टू परसेंटेज कन्वर्ट करना मतलब क्या है, fraction P divided by Q जो भी नंबर आते हैं ना, इसको हमें इंटू 100 करें तो क्या होता है, परसेंटेज में कन्वर्ट होता है। आपको क्वेश्चन यही भी पूछ सकते हैं कि फ्रैक्शन एक नंबर रहते हैं, इसको कन्वर्ट करो परसेंटेज में करके। जब हमें ये क्वेश्चन को देखना चाहिए, इसको हम कन्वर्ट करना चाहिए कि फार्मूला क्या है कि P divided by Q into 100 कर तो ये परसेंटेज में कन्वर्ट होता है। ये इजी क्वेश्चन ज़्यादा नहीं पूछते, फिर भी इसका बेसिक नॉलेज आपको रहना चाहिए करके मैं बोल रहा हूँ। बाद में परसेंटेज टू फ्रैक्शन करके बोलते हैं। ये क्या है सर, ऐसा क्या है, परसेंटेज टू फ्रैक्शन का तो एक न्यू एग्जांपल है ना, ये 60% हमें ऐसा लिखते हैं ना, ये फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना मतलब क्या है, 60 डिवाइडेड बाय 100, यही क्या है fraction to percentage to fraction करना चाहते हैं। ये फ्रैक्शन में लिखा है क्या है, 60% इक्वल टू 60 डिवाइडेड बाय 100। ये ना जो नंबर है ना इसको डिवाइडेड के बाद क्या लिखना चाहिए, 100, यहाँ पे है ना ए डिवाइडेड बाय 100 ऐसा लिखना चाहिए। और एक एग्जांपल 30% करके देते हैं, एक है 30 डिवाइडेड बाय 100%। अच्छा बच्चा समझ में आया? और हम कैंसलेशन भी कर सकते हैं इसके बाद में। क्या समझ में आया क्या? 0 0 कैंसलेशन होता है, 3 2 जा 3 2 5 जा, ओके ये क्या होता है 3/5 होता है। 0 0 कैंसलेशन होता है, 3/10 होता है। ओके बच्चों हम अभी क्या समझे हैं, fraction to percentage, percentage to fraction to percentage, बाद में परसेंटेज टू रेशियो। एक ऐसा sir percentage to ratio, ratio to percentage, हमको पहले रेशियो कैसा लिखते हैं उसको समझना चाहिए। पहले एक एग्जांपल है, रेशियो ऐसा लिखते हैं 3:4, 3:4 करके पढ़ते हैं, 3:4। इसको हम क्या है फ्रैक्शन में लिखना चाहिए, कैसा 3 डिवाइडेड बाय 4। ओके इसको हमें कन्वर्ट करना पता ही है, इंटू 100 करना चाहिए। ओके इसमें क्या है 4 1 जा होता है, बाद में 4 2 जा, रिमेनिंग 2 20 होता है, मतलब 4 5 जा, कितना होता है 3 into 25, answer is 75%। बच्चों समझ में आया? अभी देखो ये ना रेशियो दिए है, क्या है 3:4, ये क्या है 3 डिवाइडेड बाय 4 हम लिखते हैं, इंटू 100 करते हैं, ये 4 1 जा कैंसलेशन करते हैं, ये 4 25 से कैंसिल होता है, इसको हमें 75, 3 into 25 answer is 75 होता है। ये क्या है रेशियो टू परसेंटेज कन्वर्ट करना है, यहाँ ही फार्मूला है ना, यही क्या है a divided by b into 100 करना चाहिए, यही हमको मिलेगा। क्या मिलेगा भाई, इसका रेशियो का परसेंटेज मिलेगा। हम एक रेशियो का परसेंटेज अभी बाद में हम क्या करेंगे, परसेंटेज के बाद रेशियो करना, यही कैसा है कि इजी है। देखो बच्चों इसमें हम क्या करना चाहिए, एक नंबर देते हैं, एग्जाम्पल 60%। ओके ये 60% दी है तो हमें उसको क्या करना है, 60 डिवाइडेड बाय 100 करना चाहिए। ओके ये 60 डिवाइडेड बाय 100 करें तो 0 0 कैंसिलेशन होता है, 2 3 जा 2 5 जा, आंसर क्या आता है 3:5। बच्चे अभी समझ में आया?
मैं समझ में आया तो बोलता, नहीं तो ये है ना कैंसलेशन नहीं करे तो भी ऐसा डायरेक्ट भी लिख सकते हैं, जैसे कि 16:100 ऐसे के फार्मूला है ना, ऐसा भी लिख सकते हैं, A is to 100 ये है ना, A is to 100 कर को ऐसा भी लिख सकते हैं। मगर बच्चों हम कैंसलेशन भी कर सकते हैं। इसको समझना चाहिए कि एग्जाम में कौन सा दिया था उस पर हमें डिपेंड करता है ये परसेंटेज टू रेशियो कैसा करना चाहिए, रेशियो टू परसेंटेज कैसा करना चाहिए। बच्चे अभी ये कॉन्सेप्ट डेसिमल टू परसेंटेज, बाद में परसेंटेज टू डेसिमल वो कैसा करना चाहिए उसको बता। फिलहाल क्या decimal to percentage, percentage to decimal हम पढ़ेंगे। बच्चों देखो डेसिमल कैसा नंबर होगा, एक ऐसा नंबर होगा डेसिमल, जैसे कि यहाँ एग्जांपल दिया है ना, जैसे कि 3.456, ऐसे के पॉइंट में जो रहते हैं ना उसको हम डेसिमल कहते हैं। अभी देखो ये डेसिमल को हम परसेंटेज में कन्वर्ट करना चाहिए। परसेंटेज में कन्वर्ट करना मतलब ये है कि जो नंबर रहता है ना वो नंबर को डिवाइडेड बाय 100 करना चाहिए। देखो हम इसको कैसा लिखते हैं, जैसे कि डेसिमल में कन्वर्ट कर रहे हैं। अभी देखो ये डेसिमल है ना, ये यही नंबर है डेसिमल, इसको हम परसेंटेज में कन्वर्ट करना है तो डिवाइडेड बाय 100 करें। अभी देखो इसको हम समझना चाहिए, इतना ईजी है कि जैसे कि यहाँ पे हम इस नंबर को जो लेफ्ट साइड है ना इधर से 2 पॉइंट छोड़ के बाद में टिक्का देना चाहिए। समझ में आया तो ऐसा बोलता हूँ 3 4 5 6 ये नंबर है ना, इसके 2 नंबर के बाद टिका देना, 1 या 2 बाद में यहाँ पे टिका देना चाहिए। बच्चों समझ में आया? जैसे कि हम फार्मूला लिखा है, देखो फार्मूला क्या है, A point B A B C D E, इसको हमें कन्वर्ट करें परसेंटेज में क्या होता है A B C D E, यहीं पे पॉइंट आता है। क्यों, 2 पॉइंट के बाद देना। ओके, 100 है तो 1000 है तो कैसा करते बच्चों, 1000 था तो ऐसा होता, 1000 परसेंटेज में कन्वर्ट नहीं होता, उसी के लिए हम बोल रहे हैं यही 2 ही टिका रहना चाहिए, मतलब 2 नंबरों के बाद उसको हमें क्या है पॉइंट देना चाहिए। ओके बच्चों ये क्या है, डेसिमल टू परसेंटेज कन्वर्ट करना है। और एक एग्जांपल लेंगे 7432, इसको हमें परसेंटेज में कन्वर्ट करना चाहिए डेसिमल को, 7432 डिवाइडेड बाय 100, इसको हम ऐसा करते हैं कि 7432 पॉइंट यहीं पे देते हैं। क्यों, 1 या 2 छोड़ के बाद ऐसा, मतलब 1 0 1 0 कैंसिल होने के बाद 2 लगते हैं। ऐसा समझ में आया बच्चों। बाद में परसेंटेज टू डेसिमल कैसा करते हैं, देखो परसेंटेज टू डेसिमल कैसा करते हैं, एक एग्जाम्पल है, एक हमें एग्जाम्पल लेंगे 40। ओके, 40% इक्वल टू क्या होता है, अभी क्या है 40 का मतलब 40 डिवाइडेड बाय क्या 100।
है ना। इसमें क्या होता है, इसको हमें डेसिमल में कन्वर्ट करना चाहिए तो है ना, ये 40 डिवाइडेड बाय 100, इसको हमें एक कैंसिल होता है 0, एक बचा ना 0.4 होता है। बच्चों समझ में आया? नहीं तो और एक बोलता हूँ, एग्जाम्पल ले 543, इसको हमें परसेंटेज में कन्वर्ट करना चाहिए। ओके, ये डेसिमल में कन्वर्ट करना चाहिए। ये 543 डिवाइडेड बाय 100 होता है। इसको हम दो पॉइंटों के बाद टिका देना चाहिए, मतलब 543 यहाँ पे पॉइंट आता है, मतलब क्या है यहाँ 0 ABCD होता है। ओके, अभी देखो हम express the each of the following as a fraction. एक है जो नंबर दे परसेंटेज दे है ना, इसको हमें किस में कन्वर्ट करना चाहिए, फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना चाहिए। हमको पता है फ्रैक्शन में कैसा कन्वर्ट करना है, उसको हम इस क्वेश्चनों के बाद में और समझेंगे। देखो बच्चों, अभी 56 है ना, इसको हमें क्या है परसेंटेज में फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना चाहिए। हमें इसको पहला समझना थे 56% को पहला क्या कैसा लिखते हैं, 56 डिवाइडेड बाय 100 है ना। ये 56 डिवाइडेड बाय 100 को हमें ऐसा कैलकुलेशन करते हैं। अभी हमें ये 2 2 ज़ा रिमेनिंग 1, ये 16 होता है, 2 8 ज़ा होता है। ओके, बाद में 2 50 ज़ा होते हैं, बाद में 2 25 ज़ा, 2 कितना होता है 1 ज़ा, 2 4 ज़ा 14। ओके, आंसर क्या है 14 डिवाइडेड बाय 25, ये क्या है फ्रैक्शन में कन्वर्ट होता है। ओके बच्चों, दो क्वेश्चन हम लेंगे 4% है ना, इसको हमें फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना चाहिए। ये कैसा कन्वर्ट करते हैं अभी देखो, 4 डिवाइडेड बाय 100 है ना, ये 4 1 ज़ा 4 25 ज़ा, आंसर क्या आते हैं 1 डिवाइडेड बाय 25। ओके बच्चे, तीसरा क्वेश्चन आता है 0.6। बच्चे घबरा गएंगे कि क्वेश्चन सर क्या सर ये क्वेश्चन कहाँ से आ गया, पॉइंट में आ गया ना, ये कैसा लिखना चाहिए। बच्चों इतना इजी है कि जैसे कि हम नॉर्मल लिख रहे हैं ना, 0.6 डिवाइडेड बाय 100 है ना। ये समझ में की बात है कि ऐसा है जो एक पॉइंट इधर आता है ना, वो हमको एक पॉइंट बढ़ाता है। जैसे कि एग्जांपल 6, मैं 6 क्यों लिखा, ये पॉइंट के इधर आया, पॉइंट के आगे जो भी जीरो नंबर है उसको फ़ायदा नहीं रहेगा। अभी हम इस इधर आए तो एक पॉइंट क्या होता है, यहीं पे एक जीरो बढ़ जाता है, मतलब एक उधर जाए तो एक जीरो घट जाता है, इधर आए तो एक जीरो बढ़ जाता है। अभी क्या है 6 इधर आए ना, एक जीरो हम बढ़ा दिया है, इसको हम क्या करना है फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है। अभी एक है 6 2 3 जा 2 कितना होता है, 2 5 जा 0 0। ओके, ये 3 डिवाइडेड बाय 500 होता है। और तीसरा चौथा क्वेश्चन लेंगे बच्चों। ये तो चौथा क्वेश्चन क्या है, 0.08 परसेंटेज। इसको हमें क्या है फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है। ये भी ऐसा ही करना चाहिए कि 0.08 डिवाइडेड बाय 100 है ना। इसको हम कैसा लिखना चाहिए, 0 ये क्या है काट कर क्या करना है, 8 लिख कर डिवाइडेड बाय कितने जीरो देना चाहिए, और 2 जीरो देना चाहिए। अब हम लिखते हैं क्या है, 2 4 जा 2 0 0 0। ओके, बाद में अभी क्या आगे होता है इतना ही हमको बस, मतलब इसके कॉन्सेप्ट समझना बहुत ज़रूरी है। जो भी नंबर है ना, इधर आ रहे हैं एक जीरो को बढ़ाता है, उधर जा रहा है एक जीरो को घटाता है, इतना ही है। ये express the each of the following as the fraction, ये है ना ऐसा आता है। और हम express the each of the following decimal भी हम पढ़ेंगे। देखो हम फिलहाल express the each of the following question as the decimal, इसको हमें क्या डेसिमल में कन्वर्ट करना चाहिए। कैसा करते हैं देखो, पहला क्वेश्चन ले रहे हैं 6% को हम क्या डेसिमल में कन्वर्ट करना चाहिए। इस डेसिमल को हम कन्वर्ट करने के लिए कैसा करते हैं, 6 डिवाइडेड बाय 100 करते हैं। देखो 6 डिवाइडेड बाय 100 हम क्या है, अभी कल तभी जो क्वेश्चन देखे ना, ये पॉइंट्स हम इधर ले रहे हैं, मतलब समझना चाहिए जब हम 0.5 ये था ना, जब हम इस पे करें तो एक पॉइंट बढ़ा दिया, हम एक अभी क्या है 2 पॉइंट घटाना है, मतलब क्या है 2 पॉइंट्स हम आगे जाना है, पीछे नहीं। अभी ये 2 पॉइंट आगे जाना है, मतलब क्या है 0.06। बच्चे समझ में आया? अभी देखो 6 डिवाइडेड बाय 100 ये है ना, हम तभी क्वेश्चन ये पॉइंट में लिखा है ना, इसको 100 करें, ये 1000 हुआ था है ना। अभी हम फिलहाल ये इसको कैसा कर रहे हैं अभी है ना, इसको 0.06 कर रहे हैं क्योंकि यह डिवाइडेड बाय 100 कर रहे हैं। अभी देखो और क्वेश्चन नंबर 2 देखेंगे, 28% को हम क्या डेसिमल में कन्वर्ट करना है, ये कैसा करते हैं कि 28 डिवाइडेड बाय 100 करते हैं। देखो ये 28 डिवाइडेड बाय 100 हमने तब इतने क्वेश्चन कैलकुलेशन भी किया था, 2 1 ज़ा बाद में 2 4 ज़ा होता है, ये 2 15 ज़ा, आंसर क्या है 14 डिवाइडेड बाय 15। ओके, यही क्या है डेसिमल में कैसा कन्वर्ट करना चाहिए क्या, तो हमें इसको ऐसा भी नहीं करे तो ऐसा भी कर सकते हैं कि जैसे कि डायरेक्ट भी लिख सकते हैं। ये 28 है ना, इसको डिवाइडेड बाय 100, इसको हमें 2 8, हमें एक जीरो का तो एक पॉइंट आता था, दो और के और एक जीरो है तो यहीं पे पॉइंट आएगा, यहाँ पे जीरो होता है। मतलब क्या है जो नंबर आता है ना उसके दो 2 थे तो 2 0, 3 थे तो 3 0, जैसे कि अभी आएगा। देखो क्वेश्चन नंबर 3वां देखेंगे हम, क्या है 2.2 है ना, इसको हमें परसेंटेज में करना है। 0.2 डिवाइडेड बाय 100, इसको हमें कैसा लिखते हैं, अभी 2 परसेंटेज में 2 पॉइंट है, एक पॉइंट लिखा है, एक पॉइंट पहले ही है, हम 2 पॉइंट करके बाद में ये 2 लिखना चाहिए, ये क्या डेसिमल में कन्वर्ट होता है। बाद में क्वेश्चन नंबर 4 देखेंगे हम, 0.004 है ना, इसको हम समझे तो अभी समझ आसान हो गया कि 0.04 डिवाइडेड बाय 100। अभी देखो हमें 0 0 0 4 मतलब पहला ही 2 0 है ना, इसके बाद हम 2 0 लगाए, बाद में पॉइंट लगाए, बाद में हम 0 लगाए। हेलो बच्चों, हम अभी फ़िलहाल क्वेश्चन नंबर 1 को पढ़ेंगे। पहला क्या है, how is the 3/4 express as a percentage. ये क्वेश्चन है ना RRB 2006 में पूछा गया था। इस क्वेश्चन को हम सॉल्व कैसा करना चाहिए, देखिए कि how to 3/4 expressed as a percentage. ये क्वेश्चन क्या है, 3 डिवाइडेड बाय 4 को हम परसेंटेज में क्या करें, एक्सप्रेस करना चाहिए। परसेंटेज को एक्सप्रेस करना मतलब है कि इंटू 100 करना चाहिए। ओके, ये क्वेश्चन है ना, 4 1 ज़ा 4 25 ज़ा 3 इंटू 25 आंसर is 75%। Answer क्या है, सी करेक्ट होता है। ये है ना क्वेश्चन RRB 2006 में पूछा था। अभी हम क्वेश्चन नंबर 2 पढ़ेंगे। The ratio 5:4 expressed as a percentage equals. ये क्या है ना 5.4, ये रेशो का हम किस में एक्सप्रेस करना चाहिए, परसेंटेज में एक्सप्रेस करना चाहिए करके बोल रहे हैं। अभी इसको हम कैसा करना है, ये कैसे करते हैं, 5 डिवाइडेड बाय 4 करके लिखते हैं। ये हमें क्या है, परसेंटेज में कन्वर्ट करना चाहिए तो इंटू 100 करना चाहिए। ये क्या है, 4 1 ज़ा 4 25 ज़ा, आंसर 5 इंटू 25 ज़ा 125%। ऑप्शन कौन सा सही होता है, ऑप्शन डी 125। ओके ओके बच्चे, अभी question number 3, 3.5 can be expressed as in the term of percentage as. देखो बच्चों, ये क्वेश्चन ऐसा दिया है कि 3.5 को हमें क्या किस में एक्सप्रेस करना चाहिए, परसेंटेज में एक्सप्रेस करना चाहिए। बच्चों देखो, ये क्वेश्चन हमको इतना इजी है, हमें इसको क्या करना चाहिए, परसेंटेज में कन्वर्ट करना चाहिए। तो पहला क्वेश्चन क्या है, 3.5 को हमें क्या है, इसको एक नंबर में कन्वर्ट करना चाहिए। पहले फ्रैक्शन में तो कन्वर्ट करना चाहिए। कैसा कन्वर्ट करते हैं हम, 3 5 डिवाइडेड बाय 10 करता, क्योंकि एक डिजिट इधर आने से जीरो बढ़ता है, एक डिजिट उधर जाने से जीरो घटता है, ये तो आपको पता है। इसके बेस पे मैं क्या है 35 को डिवाइडेड बाय 10 कर दिया और क्या है हमें इसको किस में एक्सप्रेस करना चाहिए, परसेंटेज में एक्सप्रेस करना चाहिए, उसी के लिए हम इंटू 100 करते हैं। ओके बच्चों, अभी देखो जीरो कैंसिल होता है, जीरो कैंसिल होता है, 35 इंटू 10 क्या होता है 350 परसेंटेज होता है। आंसर क्या है डी। इसमें क्या हम क्वेश्चन समझना चाहिए, कोई नंबर दिया 48 नंबर दिया आपको, पॉइंट ए नंबर दिया, इसको हमें तुम्हें परसेंटेज में कन्वर्ट करो करके बोले, जब हम क्या करना चाहिए 48 डिवाइडेड बाय 10 इंटू 100 करना चाहिए। ओके, 0 0 कैंसिल, बाद में 48 के तो 48 100 है, ये तो हमको समझना है। ओके ओके बच्चे, अभी फिलहाल हम क्वेश्चन नंबर 4 पर जाएंगे। When express as a fraction is 64 would means, ये क्वेश्चन क्या पूछा है तुमको, ये एक्सप्रेस करे 64, ये क्या इसमें कन्वर्ट करना है, इसमें ऑप्शंस कौन सा हम सेलेक्ट करना चाहिए। अभी देखो बच्चों, हमें क्या है 64, इसको हमें क्या है परसेंटेज में कन्वर्ट किए तो कितना करना, डिवाइडेड बाय 100 है ना। इसको हम ये इसको जो इसमें जो ऑप्शंस दिया है उसको हमें देखना चाहिए इसको कैसा आएगा करके। अभी देखो फिलहाल बच्चों हमें ये 64 आएगा नहीं, क्वेश्चंस को देखने के बाद काट छोड़ना चाहिए, और ये 81 ये भी आएगा नहीं, ये भी आएगा नहीं। हम समझ में आना इतना क्वेश्चन ईजी है और हम फिर हम इसको छुड़ाएंगे। फिर भी बोल रहा हूँ जो एग्जाम में आता है ना, ऑप्शंस को पहले देखना चाहिए, बाद में उसमें जो नहीं हो सकता उसको काट छोड़ना पड़े। बाद में हम जो क्वेश्चंस में मिले थे ना उसमें हमें कौन सा सही होगा कौन सा रॉन्ग होगा उसको कैलकुलेशन करना चाहिए। हम पूरा क्वेश्चन पढ़ना बहुत ज़रूरी नहीं है, ऑप्शंस में कौन सा ये है ना उसको हम जो निकालना है। सब कुछ पढ़ लेते बैठे तो समय उतना नहीं रहेगा, एग्ज़ाम बहुत टाइम कम रहेगा। उसी के लिए हम क्वेश्चन को पहले देखिए कौन से ABCD में जो नहीं होता वो इम्पॉसिबल है ना उसको हम काट छोड़िए, बाद में जो पॉसिबल है ना उसको हमें देखिए। अभी देखो हमें फ़िलहाल देखो 2 3 जा 2 2 जा 2 5 जा 0 2 1 जा रिमेनिंग 1 is 6 16 2 2 जा रिमेनिंग 1 2 2 5 जा। आंसर क्या होता है 16 डिवाइडेड बाय 25, ये क्वेश्चन आएगा। ओके बच्चों, इसमें क्या है हम इतना मेहनत कर रहे हैं, आप सभी लोग इस वीडियो को देख रहे हो, कोई बच्चे है नहीं सब्सक्राइब किया उसको सब्सक्राइब करिए, और कोई लाइक नहीं किया उसको लाइक करिए। Thank you.
ओके बच्चे, अब है इसमें half of the 1 percentage written as a decimal is, है ना। एक क्वेश्चन क्या है, हम एक क्वेश्चन को कैसा लिखना चाहिए, हाफ परसेंटेज ऑफ 1 परसेंटेज को हमें हाफ परसेंटेज में डेसिमल में कैसा लिखते हैं, ये क्वेश्चन पूछा है आपको। देखो हम 1 परसेंटेज को कैसा लिखते हैं, ये हम 1% को लिखते हैं, हाफ परसेंट का तो 1 डिवाइडेड बाई 2 परसेंटेज यही होता है। इसको हम डेसिमल में कैसा लिखते हैं, देखो डेसिमल में लिखना का तो 1 डिवाइडेड बाई 2 इंटू 1 डिवाइडेड बाई 100, मतलब मालूम है ना परसेंटेज का डिवाइडेड बाय 1 डिवाइडेड बाई 100 होता है। इसको हमें क्या है कैसा लिखते हैं, इसको ये ब्रैकेट में लिखिए 1 इंटू 1 आंसर क्या है 1 आता है, 2 इंटू 100 आंसर is 200 आता है। अभी देखो हमें इस 200 को क्या है 1 से मल्टी कट करते हैं, इसको 1 0.0.5 डिवाइडेड बाई 100 होता है। इस 0.5 100 को हमें क्या है इस ऑप्शन में चेक करते हैं, इसमें ऑप्शन में क्या है ये 2 पॉइंट्स इधर आना मतलब है ना 1 और 2 ये आएगा, आंसर कहाँ है इस पे आंसर ए होगा। मतलब क्या है हमें 2 जीरो सरका है इसमें 2 पॉइंट्स इधर आए, 2 पॉइंट उधर है तो 2 पॉइंट जो जीरो करते हैं। इसको हमें पहला समझना है। अभी ये 1 डिवाइडेड बाय 2 इंटू 100, 1 डिवाइडेड बाय 100 equal to 1 divided by 200 होता है। इसको हमें 0.5 डिवाइडेड बाय 100 करें, इसको हमें ये डेसिमल में कन्वर्ट करने का तरीका है। ओके बच्चों, अभी क्वेश्चन नंबर 6 ये क्या है, 12% ऑफ 500 5000 ये क्या होगा क्वेश्चन पूछा है। हमें 12% को कैसा लिखते पता है, है ना। एक है 12% डिवाइडेड बाय 100 इंटू 5000 ये है ना। हम इसको कैसा काटना है बहुत आसान है, 0 0 कैंसिल होता है यहाँ पे, है ना, और यह ये मल्टीप्लिकेशन होता है, मतलब 50 इंटू 12, ओके 50 इंटू 12 2 0 0 2 2 5 10 प्लस 0 5, आंसर क्या होता है 600। आंसर को ही आएगा ना 600। इतने आसान क्वेश्चंस रहते हैं एक एक वक्त में, यही क्वेश्चन हमको समझ में नहीं आता। और इसमें बहुत सारे अभी स्टेप्स होते हैं, ये जैसे कि 12% दिया है, ये नंबर दिया है 5000, मतलब एक बार ये परसेंटेज नहीं देगा, यही देगा, बाद में इक्वल टू देगा। जब क्वेश्चन एक्स फॉर्म देता है उसको हमें आगे आते आते इसको समझेंगे। यही क्वेश्चन नंबर 6 का सॉल्यूशन है, आंसर ए। 8% ऑफ 341 इक्वल टू क्या होगा, एक क्वेश्चन पूछा है। हमको पता है पिछला क्वेश्चन यही था, क्या था, 38 डिवाइडेड बाय 100 इंटू 341। ये क्वेश्चन है ना बैंक रिक्रूटमेंट बोर्ड 2009 में पूछा था। इस क्वेश्चन को हम कैसा सॉल्व करें, देखो ये 38 है ना, ये इंटू 340 है, इसको हमें कैसा सॉल्व करना चाहिए, यहीं पे है ना ये दो पॉइंट्स ऊपर ले जाना है, मतलब नहीं तो ऐसा मल्टीप्लिकेशन करिए 341 इंटू 38। ओके, 8 1 ज़ा 8, 8 4 ज़ा 8 4 ज़ा 32, 8 3 ज़ा 24, 24 प्लस 3 27 प्लस 3 1 ज़ा 3, 3 4 ज़ा 12, 3 3 ज़ा 9 प्लस 10। ओके, ये क्या होगा, 8 होगा, ये कितना होगा, 5 होगा, ये 9 होगा, ये 2 होगा, ये 1 होगा। ये टोटल क्या है, 12,958 होता है ना। ये डिवाइडेड बाय कितना, 100 होता है। हमको पता है, एक ऐसा लिखते हैं, कैसा है, 12,958। इसको दो पॉइंट्स छोड़ के बाद में हमें यहाँ पॉइंट्स देते हैं, एक वही है ना इसमें question answer number B. Okay बच्चों, क्वेश्चन आसान रहते हैं, जैसे कि railway recruitment bank recruitment board 2009 में ये क्वेश्चन पूछा था। इतने आपको सामने हर एक क्वेश्चन के बारे में आपके मैं बता रहा हूँ। मेरा एक उम्मीद दे हो, जो लाइक करते हैं और सब्सक्राइब करते हैं वो करते रहा करो मेरे भाइयों। फिलहाल हम क्वेश्चन नंबर 8 का पढ़ाई करेंगे। देखो ये 555% ऑफ 250 डिवाइडेड बाय 275, ये क्वेश्चन है ना बैंक PO 2009 में पूछा गया था। इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करना बहुत आसान है। कैसा सॉल्व करेंगे देखो बच्चों, अभी देखो ये क्वेश्चन क्या है, 550, ये परसेंटेज है, इसको हम समझे परसेंटेज क्या है, divided by 100। Okay, of into इसको कैसा लिखते हैं, 250। ओके, और डिवाइडेड बाय कितना है जी, 275। ओके, इस क्वेश्चन को हम आसान से समझे। ठीक है, ये जीरो कैंसलेशन होता है, ये जीरो इससे कैंसलेशन होता है। इसको हम कैसे लिखते हैं, 55 into 25 divided by 275। Okay बच्चों, अभी देखो ये 275, इसको हम कैसा कैंसलेशन करें, 25 1 ज़ा 25 1 ज़ा रिमेनिंग 2 25, आंसर 11, 11 1 ज़ा 11 5 ज़ा, आंसर क्या है 5 आता है। क्वेश्चन को ही ऑप्शंस में है क्या, नहीं, क्वेश्चन उसी का है, नन ऑफ these questions कभी भी जो देह ही आते हैं करके नहीं, नन ऑफ these भी आ सकता है। उसी के लिए ये ना क्वेश्चन कब बैंक PO 2009 में पूछा गया था। ओके बच्चों, हम क्वेश्चन नंबर 9 को पढ़ेंगे। 280 परसेंटेज ऑफ 3940 को कैसा लिखते हैं, इसका ऑप्शन कौन सा होगा हम देखना चाहिए। अभी देखो बच्चों, हम 280 को ऐसा लिखते हैं कि 280 डिवाइडेड बाय 100 इंटू जो नंबर है ना 3940। अभी देखो बच्चों, जीरो कैंसलेशन होता है, ये जीरो ये जीरो कैंसिल होता है। अभी फ़िलहाल बचता है 3394 इंटू 28। ओके, अभी देखो बच्चों, इसको मल्टीप्लिकेशन करने का 8 4 ज़ा 8 4 ज़ा 32, 8 9 ज़ा 75, 72 प्लस 3 75, 8 3 ज़ा 24 प्लस 7 31 प्लस 2 2 4 ज़ा 8, 2 9 ज़ा 16, 2 9 ज़ा 18, 8 प्लस 1, ओके, 2 2 3 ज़ा 6 प्लस 1 7। ओके बच्चे, 2 क्या होगा 13, बाद में क्या होगा 10, क्या उतना होगा 11 होगा। कोई आंसर है इसमें? देखो ऑप्शन बी। ओके बच्चों, इस सेक्शन का आखिरी क्वेश्चन होता है क्वेश्चन नंबर 10। हम अभी फ़िलहाल क्वेश्चन नंबर 10 को समझेंगे। 92.5 परसेंटेज ऑफ 550 इक्वल टू क्या होगा? ये रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड 2008 में क्वेश्चन पूछा गया था। इस क्वेश्चन को हम कैसा समझेंगे? देखो बच्चों, अभी हम 92.5 डिवाइडेड बाय 100, मतलब हम इसको ऐसा लिखना चाहिए कि हम इजी वे कैसा करना चाहिए। पहले देखो बच्चों, ये 92.5 पॉइंट काट के हम क्या लिख सकते हैं, 10 लिखते हैं। ऐसा है कि क्यों करके एक पॉइंट इधर गए तो एक जीरो आता है। ओके, हम ऐसा ही करके एक पॉइंट रखे और इंटू क्या है 100 है, 1 डिवाइडेड बाय 100, इसके बाद में इंटू क्या है 550। ओके, अभी देखो फिलहाल बच्चों ये जीरो कैंसलेशन होता है। ओके, अभी देखो 0 0 कैंसलेशन होने के बाद इसके बाद 925 into 55 divided by 100, 10 into 10 100 होता है। अभी देखो बच्चों, हम फिलहाल इसको मल्टीप्लिकेशन करेंगे 925 इंटू 55। ओके, 5 5 ज़ा 25, 5 2 ज़ा 10, 10 प्लस 2 12, 9 5 9 ज़ा 45, 45 प्लस 1 46 प्लस 5 1 5 5 ज़ा 25, 5 2 ज़ा 10 प्लस 2 12, 5 5 9 ज़ा 45, 45 प्लस 1 46। ओके, 5 5 7 8 10 5। ओके बच्चों, अभी इसका फिलहाल आंसर टोटल कितना होता है, 50,875 डिवाइडेड बाय 100। अभी बच्चे जो हमको पता है, हमें क्या करते हैं अभी 508.75, क्योंकि दो जीरो काटने के लिए 2 पॉइंट सीधे आना है। ओके बच्चों, हम फिलहाल हमें आंसर इसमें क्या होता है, आंसर भी होता है। बच्चों हम अभी अब तक इतना पढ़ेंगे, परसेंटेज के क्वेश्चंस बहुत आसान है। अभी आते आते क्वेश्चंस बहुत टफ आएंगे, मतलब डरना नहीं है, क्वेश्चंस बहुत आसान रहते हैं। पढ़ाई को हम हर एक सही तरीके से कहे कौन सा हम जैसे कि हम बोलते हैं ना, सीढ़ी चढ़ने के लिए पहला स्टेप चढ़ो, बाद में दूसरा, बाद में तीसरा, बाद में चौथा, ऐसा ही पढ़ाई में भी हम शुरू से करेंगे। एकदम हम पूरा 10वीं क्लास नहीं पढ़ सकते, हम 1वीं क्लास, 2वीं क्लास, 3वीं क्लास, ऐसा ही हम पहले स्टेप्स को समझेंगे, क्या है परसेंटेज का क्या है, ऐसा ही हम Mathematics को धीरे धीरे समझते हम ALP को कवर करेंगे, ALP को क्रैक कर कर हम सिलेक्शन पाएंगे। Thank you. जो भी हम मेरे यूट्यूब चैनल को देख रहे हैं, सभी मेरे फ्रेंड्स को बोलता हूँ सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए।